तो हेलो गाइस, मैं हूं साहिल सैनी, एक बार फिर से आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं हमारे चैनल Gadgets Discovery में और उम्मीद करता हूं आप सभी लोग बिल्कुल ठीक होंगे। गाइस अभी आप लोग ये जो बॉक्सेस देख रहे हो ये type C to 3.5 mm के जो कनेक्टर हैं उनके बॉक्सेस है और आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों के साथ इसी टॉपिक के ऊपर बात करने वाला हूँ, क्योंकि इस कनेक्टर की वजह से मुझे काफ़ी प्रॉब्लम फेस करनी पड़ी, क्योंकि मैं अपने वीडियोज़ में जो है माइक यूज़ करना चाह रहा था लेकिन इस कनेक्टर की वजह से यूज़ नहीं कर पा रहा था। सो, अगर आप लोग भी एक कनेक्टर का यूज़ करते हो और आप अपने वीडियोस के लिए माइक यूज़ करना चाहते हैं या फिर ईयरफोन्स वगैरह यूज़ करते हैं अपने स्मार्टफोन में, लेकिन उनमें साउंड का इशू आ रहा है, तो मैं आप लोगों को बताऊंगा कैसे आप उसे सोल्व कर सकते हैं। सो गाइस अगर आप लोग इंटरेस्टेड हैं तो मेरे साथ इस वीडियो में बने रहिएगा। सो गाइस सबसे पहले तो मैं आप लोगों को बता दूं, मैं रिसेंटली जो है Samsung Galaxy Note 20 Ultra use कर रहा हूं, जिसमें सिर्फ टाइप सी का ही जैक है, 3.5 mm का जैक नहीं है। इन गाइस इससे पहले मैं Samsung Galaxy Note 8 use करता था अपने वीडियो शूट करने के लिए और उस टाइम मैंने जो है बोया M1 mic purchase किया था, लेकिन उसका जो ऑडियो जैक है वो ख़राब होने की वजह से इस माइक को मैं यूज़ नहीं कर पाया था। लेकिन उसके बाद जब मैंने फ़ोन को रिप्लेस किया और Samsung Galaxy Note 20 Ultra purchase किया तो इससे मैंने अपने जो वीडियो शूट किए तो मेरे को इसका जो microphone का साउंड है वो काफ़ी सही लगा और मैं उससे सेटिस्फाई था। लेकिन कुछ टाइम बाद जब मैंने बहुत सारे जो वीडियोज़ है इससे पोस्ट किए तो कुछ वीडियोस के नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट आने लगे कि भाई आपको microphone यूज़ करने की ज़रूरत है क्योंकि साउंड में बहुत इको है। तब मुझे जाके महसूस हुआ कि मुझे microphone का यूज़ करना चाहिए। सो माइक तो मैंने पहले से ही परचेज़ किया होता, लेकिन इसका जो जैक है वो 3.5 mm का है और नोट 20 अल्ट्रा में 3.5 mm जैक नहीं है। उसके बाद मैं अपने लोकल मार्केट गया और वहाँ से मैंने एक कनेक्टर को जो है परचेज़ किया और घर आने के बाद मैंने उसे microphone के साथ कनेक्ट करने की कोशिश की, लेकिन जैसे ही उस कनेक्टर को मैंने अपने स्मार्टफोन में इंसर्ट किया तो स्मार्टफोन ने उसे सपोर्ट नहीं किया क्योंकि वो एक लोकल कनेक्टर था। सो उसके बाद मैं दोबारा से मार्केट गया और वहाँ से जाने के बाद मैंने एक अच्छे ब्रांड का अच्छी क्वालिटी का कनेक्टर मांगा और वहाँ पे मुझे यूबोन का एक ब्रांड है इंडियन, इसका कनेक्टर मिला। सो इससे मैंने अपने स्मार्टफोन के साथ कनेक्ट करके देखा, ये कनेक्ट हो गया और घर आने के बाद मैंने इसे microphone के साथ कनेक्ट किया तो ये इससे भी कनेक्ट हो गया और साउंड भी रिकॉर्ड होने लगा। लेकिन जब मैंने साउंड रिकॉर्ड करने के बाद सुना तो बिल्कुल भी जो है क्लियर साउंड नहीं आ रहा था, एक जो डिस्टर्बेंस है वो कंटिन्यूसली बैकग्राउंड में आ रही थी। तो उसके बाद मैंने इंटरनेट पे सर्च किया, तब मुझे जाके पता लगा कि Samsung का जो कनेक्टर है वो ही इसके साथ वर्क करेगा, कोई और कनेक्टर वर्क नहीं करने वाला। तो उसके बाद मैं दोबारा से मार्केट गया और वहाँ से मैंने Samsung का एक ये जो कनेक्टर अभी आप देख रहे हो ये परचेज़ किया और उसके बाद फिर से मैंने अपने स्मार्टफोन के साथ और microphone के साथ कनेक्ट करने की कोशिश की, ये भी कनेक्ट हो गया। और जब जैसे ही मैंने साउंड रिकॉर्ड किया तो वही सेम बैकग्राउंड में जो नॉइस है वो कंटिन्यूसली आ रही थी। गाइस ये सब होने के बाद मुझे लगा कि ये जो बोया का microphone मेरे पास है इसमें ही कोई इशू है और मुझे नया microphone परचेज़ करना होगा।
सो, उसके बाद मैं मार्केट में गया अपने लोकल में ही और ये कनेक्टर मैं साथ लेके गया और वहाँ पे मैंने नया microphone जो है शॉपकीपर से लिया और इस कनेक्टर के साथ मैंने उसे कनेक्ट किया और साउंड रिकॉर्ड की। लेकिन जैसे ही मैंने साउंड सुनी तो वही सेम इशू जो है microphone के साथ आ रहा था वो नए वाले के साथ भी था। तो यहाँ से मुझे कंफर्म हो गया कि microphone में कोई इशू नहीं है। लेकिन फिर से मुझे डाउट होने लगा कि कहीं फ़ोन में तो कोई इशू नहीं है। तो उसके बाद मैं फिर से घर आया और घर आने के बाद मैंने इंटरनेट पे सर्च किया, तब वहाँ पे मुझे एक इन्फॉर्मेशन मिली कि हो सकता है कि जो कनेक्टर आपने परचेज़ किया है Samsung का वो डुप्लीकेट हो। तो यहाँ पे मुझे डाउट हुआ कि हो सकता है ये जो कनेक्टर है ये डुप्लीकेट है और मैंने एक ओरिजिनल कनेक्टर परचेज़ करने की सोची Samsung के ऑफिशियल स्टोर से या फिर ऑनलाइन स्टोर से। तो जैसे ही मैंने Samsung का ऑनलाइन स्टोर विजिट किया तो वहाँ पे मुझे जो कनेक्टर है ये अनअवेलेबल मिला। फिर मैं अपने लोकल में जो सर्विस सेंटर है Samsung के स्टोर है वहाँ पे मैं गया इस कनेक्टर को परचेज़ करने के लिए, लेकिन वहाँ पे भी ये अनअवेलेबल था। और उन्होंने मुझे कहा कि आपको जैसे सर्विस सेंटर पे मैं गया तो वहाँ पे उन्होंने मुझसे कहा कि हम आपको ये अवेलेबल करवा देंगे एक हफ्ते के अंदर, तो आपको ये मिल जाएगा। Samsung के सर्विस सेंटर पे जो है मैंने इसकी रिक्वायरमेंट डाल दी और मैं अपने घर आ गया और उसके बाद मैं इसका वेट करने लगा और करीब एक हफ़्ता गुजर जाने के बाद भी मेरे पास वहाँ से कोई कॉल नहीं आया। तो उसके बाद मैंने जो है Samsung का जो ऑनलाइन सर्विस सेंटर है वहाँ पे मैंने कॉल करके इसके बारे में डिटेल्स ली, तो वहाँ पे भी उनका कुछ ऐसा ही कहना था कि सर ये अभी अवेलेबल नहीं है, जैसे ही ये अवेलेबल होगा तो ये आपको मिल जाएगा आपके लोकल सर्विस सेंटर से। सो गाइस 10 से 15 दिन तक मैं कंटिन्यूसली Samsung सर्विस सेंटर और ऑफिशियल जो स्टोर है वहाँ पे जाता रहा, लेकिन मुझे ये कहीं पे भी अवेलेबल नहीं मिला। Samsung की जो सर्विस है मुझे बहुत बेकार लगी, क्योंकि वो एक छोटा सा कनेक्टर जो है प्रोवाइड करने में सक्सेस नहीं हो पा रहे थे, क्योंकि उन्होंने अपने स्मार्टफोन से 3.5 mm का जैक तो रिमूव कर दिया और मेरे जैसे जो कस्टमर है जिनको 3.5 mm जैक का जो रिक्वायरमेंट है वो अब क्या करें, ना ही तो उनके पास कनेक्टर है और जो कनेक्टर है वो काम नहीं कर रहे और फ़ोन में भी 3.5 mm का जैक नहीं है। Samsung की इस सर्विस से मैं बिल्कुल भी सेटिस्फाई नहीं हुआ। सो, उसके बाद 15-20 दिन गुजर जाने के बाद मैंने खुद से सोचा कि कहीं ना कहीं से तो मुझे परचेज़ करना है, क्योंकि मुझे अपना साउंड इंप्रूव करना था वीडियोस का। तो उसके बाद मैंने इंटरनेट से जाके फिर से ट्राई किया सर्च करके कि कहाँ कहाँ पे ये जो कनेक्टर है वो अवेलेबल है। तो इंटरनेट पे जो मेन वेबसाइट है फ्लिपकार्ट, अमेज़ोन, वहाँ पे भी मुझे ये अवेलेबल नहीं मिला और शायद से अमेज़ोन पे ये मिल रहा था और वहाँ पे इसका जो प्राइस है करीब तीन हज़ार रुपये शो कर रहा था। सो गाइस ये काफ़ी जो है महंगा हो जाता है क्योंकि इसका ओरिजिनल जो प्राइस है वो सेवन हंड्रेड रुपीज़ है। तो उसके बाद मैंने अलग अलग वेबसाइट पे जाके सर्च किया, काफ़ी वेबसाइट पे ये अवेलेबल मुझे मिला। उन वेबसाइट पे मुझे यकीन नहीं हो रहा था क्योंकि वो देखने में थोड़ा अनऑफिशियल लग रही थी। सो एट the end मैंने एक वेबसाइट चेक की इंटरनेट पे, poorvika mobiles करके, और उस वेबसाइट को देखने के बाद मुझे थोड़ा विश्वास हुआ, वो वेबसाइट थोड़ा ऑफिशियल लग रही थी। और वहाँ पे मैंने इस जो ये आप दूसरा बॉक्स देख रहे हैं ये ओरिजिनल कनेक्टर का है, इस कनेक्टर को ऑर्डर किया सेवन हंड्रेड रुपीज़ में।
और मुझे लग रहा था कि हो सकता है आ भी जाए या फिर ये जो है डिलीवर ना भी हो, तो मैंने 700 की पेमेंट करके इसको ऑर्डर कर दिया क्योंकि ये मुझे मंगवाना ज़रूरी था। गाइस आप लोग बिलीव नहीं करोगे, तीन से चार दिन में ये जो कनेक्टर है मेरे पास poorvika mobiles की तरफ से मेरे घर पे पहुंच गया। और इनका जो स्टोर है वो तमिलनाडु साइड है, तो वहाँ से इन्होंने काफ़ी फास्ट डिलीवरी करी और इनका जो प्रोडक्ट है ये भी ओरिजिनल मुझे मिला। और गाइज़ अभी आप जो साउंड सुन रहे हो वो उस कनेक्टर की हेल्प से ही मैं रिकॉर्ड कर रहा हूँ और लास्ट के दो तीन वीडियोज़ में आप वो साउंड सुन सकते हो, काफ़ी क्लियर और क्रिस्प साउंड मुझे मिल रहा है। आप मेरे हाथ में जो कनेक्टर देख रहे हो ये यूबोन का कनेक्टर है जो स्टार्टिंग से मैंने अपने हाथ में लिया हुआ है। लेकिन गाइज़ मैं poorvika mobiles के आप लोगों को रिकमेंड करूँगा, आप अगर कोई भी प्रोडक्ट खरीदना चाहे तो बेशक से इस वेबसाइट से जाके खरीद सकते हैं। अगर आप लोग Samsung का एक डिवाइस यूज़ कर रहे हैं और उसमें आपको कनेक्टर की ज़रूरत है तो आपको Samsung का ही ओरिजिनल कनेक्टर परचेज़ करना होगा, जिससे आपको साउंड में कोई भी इशू सुनने को नहीं मिलेगा। इसके अलावा मैं आप लोगों को रिकमेंड करूँगा, चाहे आप लोग रेडमी के फ़ोन यूज़ करें या फिर रियलमी, वीवो के, जो कंपनी ओरिजिनल कनेक्टर प्रोवाइड करती है वही आप यूज़ कीजिएगा। और उसके बाद आपको जो ईयरफोन्स का साउंड है या फिर microphone का साउंड है वो बहुत अच्छा सुनने को मिलेगा। वीडियो मैंने इसलिए बनाई क्योंकि इस 3.5 mm के कनेक्टर की वजह से मुझे बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम फेस करनी पड़ी और अभी आप में से बहुत लोग इस प्रॉब्लम को फेस कर रहे होंगे, तो इस वीडियो के थ्रू आप लोगों को हेल्प मिल सकती है। सो अगर आप लोगों को ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी, आप लोगों को पसंद आई तो एक लाइक ज़रूर कीजिएगा। इसके अलावा आप लोगों की कोई और क्वेरी हो या फिर सजेशन हो वीडियो को लेकर तो कमेंट बॉक्स में टाइप कर सकते हैं। और इसके अलावा अगर अभी तक आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जो स्क्रीन पे चैनल का लोगो देख रहे हैं यहाँ से सब्सक्राइब कर लीजिए। So guys thanks for watching this video, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। और इसी के साथ मैं वीडियो के एंड में आप लोगों को इन दोनों बॉक्सेस हैं जो Samsung का डुप्लीकेट है और ओरिजिनल कनेक्टर है, ये भी आप लोगों को दिखा देता हूँ ताकि आप भी अगर इन्हें परचेज करें तो इनके बीच का डिफरेंस जान सकें।
सो गाइस अभी आप लोग ये दोनों बॉक्सेस देख रहे हो यहाँ पे, ये डुप्लीकेट बॉक्स है और ये ओरिजिनल बॉक्स। और जब तक आप ओरिजिनल बॉक्स को देख नहीं लोगे खुद से तो आप डुप्लीकेट बॉक्स को डुप्लीकेट नहीं कह सकोगे। और इसी के साथ यहाँ पे जो डुप्लीकेट वाला Adapter था वो मैंने फेंक दिया कट करके, तो वो मैं अभी आप लोगों को नहीं दिखा सकता। लेकिन ये जो ओरिजिनल Adapter है यहाँ पे आप देख सकते हैं, जिसको मैं अभी करंटली यूज़ कर रहा हूँ। और यहाँ पे आप देख सकते हैं लिखा हुआ है वियतनाम, और उसके अलावा मॉडल नंबर भी है जो इसका कुछ वो भी लिखा हुआ है। और गाइस यहाँ पे मैं अब आप लोगों को अंदर से बॉक्स दिखा देता हूँ। सो ये तो जो है डुप्लीकेट बॉक्स था और कुछ इस टाइप की पैकिंग आपको जो है डुप्लीकेट बॉक्स में देखने को मिलती है। इसके अलावा कुछ भी आपको और बॉक्स में देखने को नहीं मिलेगा, सिर्फ ये कनेक्टर होगा। लेकिन ये जो ओरिजिनल बॉक्स है, पहला तो ये जो डुप्लीकेट बॉक्स है उससे काफ़ी स्लिम है और इसमें बहुत सारी आपको इन्फॉर्मेशन जो है लिखी हुई देखने को मिल जाएगी। सो इस यहाँ पे जैसे ही हम इसकी पैकिंग को ओपन करेंगे तो यहाँ पे इसकी जो पैकिंग है वो काफ़ी यूनिक है, आप देख सकते हैं कुछ इस टाइप से आपको मिलेगा। और इसे आप ओपन करोगे तो यहाँ पे आपको जो है आपका कनेक्टर देखने को मिलेगा। इसके अलावा यहाँ पे आपको एक मैनुअल भी देखने को मिलती है, यूज़र मैनुअल। तो इसकी और इसकी पैकिंग में बहुत ज़्यादा डिफरेंस आपको देखने को मिलता है। तो यहाँ पे आप आराम से दोनों का डिफरेंस नोटिस कर सकते हैं।